मुंबई में बीती राट मुबाइल और हूम इंप्लोईस बनने वाली यहां कंपनी के सर्विस सेंटर में आग लग गई यहां सर्विस सेंटर कांजूर मार्ग इलाके के हैवी इंडस्ट्रियल स्टेट में है आग से इतना नुकसान हुआ है इसकी जानकारी अब तक सामने नहीं आए है वहीं आग पर काबू पाने के लिए यहां पर फाइव बिगेट भी मौझू थी जहां शॉर्ट सर्केट के कारण आग लगने की जानकारी मिली और जोन सेवन के डी सीपी ने बताया कि सर्विस सेंटर में आग लगने की जानकारी मिली है जिसके बाद घटनास्तल पर दस बारा दमकल वाहन भीज़े गए वहीं इस्थानी लोगों को शिफ्ट कर दिया गया है बचाव अभियान भी चारी है हाथसे में अब तक किसी के घायल होने की सूचना नहीं है